नमस्कार, Kotputli education में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं पंकज शेरावत उपस्थित हूं आपके सामने महत्वपूर्ण जानकारी लेकर। आज हम बात करने वाले हैं matsya University का political science का, ध्यान रखिए फर्स्ट सेमेस्टर वालों का पेपर हुआ है, उसकी आंसर की के बारे में। देखो यहाँ पर 100 क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिले। अब 100 क्वेश्चन के लिए मेरे पास इतना समय नहीं था आज के 100 के 100 क्वेश्चंस को मैं यहाँ पर हल करवा पाता, कुछ आंसर इनके ढूंढ पाता। मैंने 50 क्वेश्चन को इस वीडियो में शामिल किया है। 50 क्वेश्चन के आंसर की सुबह मिल जाएगी, ध्यान रखें। 50 क्वेश्चन जो आए हैं ध्यान रखें, यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ 50 क्वेश्चन आपके जो कौन से रहे हैं उनके आंसर की आप देख लेना। मैं आपको यहाँ पे पूरी समझाने वाला हूँ, ध्यान रखें। और ये बिल्कुल सही आंसर है, अगर आपने ऐसा किया है तो देख लेना आप, इस तरीके से समझाने वाला हूँ। 50 क्वेश्चन अब समझाऊंगा, 50 क्वेश्चन का वीडियो सुबह डल जाएगा, ध्यान रखें। बात करते हैं यहाँ पर Matsya University political science semester first के बारे में। देखो आ, जो पेपर आया सामने है, बिल्कुल आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, सामूहिक उत्तरदायित्व प्रमुख लक्षण है, किस चीज का लक्षण है, ध्यान रखें। आंसर आएगा बी, संसदीय शासन का, ध्यान रखें। इसमें जो टिक लगे हुए हैं ध्यान रखें, और ये जो किसी ने पेन से लगा रखे हैं जिसका पेपर ध्यान रखें उसको बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। जो मैं बोल रहा हूँ केवल उसी को समझना ध्यान रखें। कभी आप ये सोचें कि पेन का टिक जो लगा हुआ है उसको सही मानना, ऐसा नहीं है भैया, ध्यान रखें। जो मैं बोल रहा हूँ वो सही है, ध्यान रखें। सामूहिक उत्तरदायी प्रमुख लक्षण है संसदीय शासन का, ध्यान रखें। पहले क्वेश्चन का आंसर आएगा ये। अब देखो यहाँ पे set A, set B, set C, इस तरीके से अलग अलग क्वेश्चन अलग अलग देखने को मिल रहे हैं, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन का आंसर आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं 45 क्वेश्चन समझा रहा हूं यहाँ पर सेट बी के, ध्यान रखें। और बीच में 5 क्वेश्चन का प्रिंट सही नहीं था इसलिए मैंने उठाया और दूसरे से ध्यान रखें। अभी यहाँ पे मैं जो समझा रहा हूँ ध्यान रखें, ये अलग सेट का है क्वेश्चन, ध्यान रखें। इस तरीके से मैं आपको समझा रहा हूं, और बाकी जो क्वेश्चंस हैं वो अलग सेट के होने वाले हैं, तो बिल्कुल ऐसे कंफर्म आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए जो मैं क्वेश्चन आपको समझा रहा हूं, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है भैया, निम्नांकित में से कौन सी अध्यक्ष अध्यक्षात्मक शासन की विशेषता नहीं है? निम्नांकित में से कौन सी अध्यक्षात्मक शासन की विशेषता नहीं है? आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा सी। यहाँ पर लैक ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी, ध्यान रखें, उत्तरदायित्व का अभाव है। किस शासन प्रणाली के संचालन हेतु राजनीतिक दल अनिवार्य, ध्यान रखें। किस शासन प्रणाली के संचालन हेतु राजनीतिक दल अनिवार्य है? तो यहाँ पर तीसरे क्वेश्चन में आंसर आएगा डी, लोकतंत्र, ध्यान रखें। यहाँ पे क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किस देश में बहुदलीय प्रणाली है? चौथे नंबर का क्वेश्चन है, ध्यान रखें, आंसर आएगा सी, भारत में, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दलों की प्रमुख विशेषता क्या है? तो यहाँ पे उपयुक्त सभी, ध्यान रखिए, संगठन भी है, मूलभूत सिद्धांतों की एकता भी है, संवैधानिक साधनों का प्रयोग भी है, और डी आंसर है उपयुक्त सभी, ध्यान रखिए। पांचवा क्वेश्चन जो यहाँ पे दे रखा है। एक अगला क्वेश्चन है, दल प्रणाली का रूप है, ध्यान रखिए। छठा क्वेश्चन है भैया, दल प्रणाली का रूप क्या है? तो इसका भी आंसर है डी, ध्यान रखिए। एक दलीय प्रणाली, द्विदलीय प्रणाली, बहुदलीय, उपयुक्त सभी देखने को मिलेगा, ध्यान रखिए, ठीक है, उपयुक्त सभी डी आंसर है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सी सफल दलीय व्यवस्था की शर्त नहीं है? ध्यान रखिए, अब सवाल है सातवें नंबर का, यहाँ पे पूछा गया है which of the following is not the condition of successful party system. ध्यान रखिए, दलीय व्यवस्था की शर्त कौन सी नहीं है? तो इंटॉलरेंस, ध्यान रखिए किसी भी दलीय व्यवस्था की शर्त नहीं होती है, तो असहिष्णुता यहाँ पर देखने को मिलेगा। बाकी शर्तें तो सबकी होती है, ध्यान रखिए असहिष्णुता किसी की भी शर्त नहीं है, आंसर आएगा बी। यहाँ पे क्वेश्चन है, ध्यान रखिए, lobbying is related to, lobbying किससे संबंधित है, ध्यान रखिए। तो आठवां क्वेश्चन जो यहाँ पे है उसका आंसर आएगा डी, ये निर्वाचन से संबंधित है, ध्यान रखें, आंसर आएगा डी। निम्नांकित में से कौन सा दबाव समूह का तरीका नहीं है? क्वेश्चन है which of the following is not the technique of pressure group, ध्यान रखें। तो इसके लिए जो नब्बे क्वेश्चन का आंसर होने वाला है चुनाव लड़ना, ध्यान रखें, कॉन्टेस्टिंग इलेक्शन, ध्यान रखें, दबाव समूह का तरीका नहीं होने वाला है। एक सवाल है, निम्नांकित में से कौन सा दबाव समूह है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो ध्यान रखिए दसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा भैया यहाँ पे बी, इंडियन लेबर यूनियन, ध्यान रखिए यहाँ दबाव समूह है, कौ-, कौन सा दबाव समूह है, तो इंडियन लेबर यूनियन है जो दबाव समूह है, ध्यान रखें। आंसर आएगा टेंथ में क्वेश्चन में, ध्यान रखें बी आंसर आएगा भारतीय मजदूर संघ। अगला क्वेश्चन है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के प्रतिपादक कौन है? ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर आएगा भैया थॉमस हेयर, ध्यान रखिए डी आंसर आएगा, ध्यान रखिए यहाँ पे जिसने भी एक क्लिक कर रखा है, जिसका पेपर है, ध्यान रखिए उसने एक क्लिक किया, ये गलत है, ध्यान रखिए यहाँ पे आएगा थॉमस हेयर, ध्यान रखिए ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर है थॉमस हेयर। और जब भी मुझे पेपर भेजा करें तो बिल्कुल साफ तरीके से भेजा करें, ध्यान रखें। कभी भी अभी देखो यहाँ पे काफी क्वेश्चन साफ नहीं दिख रहे होंगे आपको, उसका कारण है जैसा पेपर आपने प्रिंट भेजा है, किसी के नंबर थे नहीं, इंस्टाग्राम पे मुझे पेपर मिला और उसका सोल्यूशन मैं आपको करवा रहा हूँ, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से एकल संक्रमणीय मत पद्धति के लिए क्या आवश्यक है, ध्यान रखें। बारहवां क्वेश्चन है, उसका आंसर आएगा किसी भी प्रकार का निर्वाचन क्षेत्र आपका होना चाहिए, आंसर आएगा डी, ध्यान रखिए डी आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के कौन से दो प्रकार हैं? देखो पेपर काफी टफ बनाया, लेंथी क्वेश्चंस आपको दे दिए, ध्यान रखें, कंसेप्ट आपको याद है तो ही आप काफी क्वेश्चन ऐसे दे दिए कौन से नहीं है कौन से है, सीधे क्वेश्चन बहुत कम देखने को मिले हैं। हालांकि जो मैंने पेपर समझाया था उसमें से काफी क्वेश्चन देखने को मिले हैं, ध्यान रखें। मैंने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाले थे उसमें से काफी क्वेश्चन देखने को मिले हैं भैया, देख लेना। जब मैं पेपर चेक कर रहा था, इसको सोल्यूशन चेक कर रहा था, तो वहां पे मुझे काफी क्वेश्चन मिले हैं, देख लेना एक बार कितने क्या मिले हैं। पचास क्वेश्चन में भी मैंने काफी देखे हैं, तो सुबह जो वीडियो आएगा दूसरा पचास क्वेश्चन का उसमें भी देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। बात करते हैं तेरहवें क्वेश्चन के, निम्नांकित में से आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के कौन से दो प्रकार हैं? तो यहाँ पर तेरहवें क्वेश्चन का आंसर होने वाला है ए, ध्यान रखें, एक संक्रमणीय मत प्रणाली और सूची प्रणाली, ध्यान रखें, यानी कि single transferable system and list system, ध्यान रखें, इसका आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है भैया, निम्नांकित में से नियम निर्माण करने वाली संस्था कौन सी है? नियम कौन बनाता है भैया, ध्यान रखें, नियम कौन बनाता है, तो आंसर आएगा सी, कार्यपालिका, आपको ध्यान रखें, एग्जीक्यूटिव ध्यान रखें, आपकी संस्था है जो नियम बनाती है, ध्यान रखें। चौदहवें क्वेश्चन का आंसर आएगा सी।
देश का बजट कौन पारित करता है? यहाँ पे काफी लोगों को कंफ्यूजन रहा है, काफी लोग इसको गलत भी करेंगे, ध्यान रखें। पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर आएगा भैया बी, कार्यपालिका। बजट पारित कौन करता है? कार्यपालिका पारित करती है। पेश कौन करता है? वित्त मंत्रालय, ध्यान रखें, फाइनेंस मिनिस्टर। अंतर है, वर्डिंग का अंतर है, ध्यान रखिए। देश का बजट कौन पारित करता है? कार्यपालिका पारित करती है। आंसर आएगा बी। अगला क्वेश्चन है भैया, वर्तमान समय में न्यायाधीश के वर्तमान समय में व्यवस्थापिका के पतन का प्रमुख कारण क्या है? ध्यान रखें। तो इसमें देखो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन ध्यान रखिए, development of expert council and committees ध्यान रखें। यहाँ पे उपयुक्त सभी आंसर आएगा, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है भैया, बहुल कार्य प्रणालिका का क्या उदाहरण है? ध्यान रखें, बहुल कार्य प्रणालिका का उदाहरण क्या है? आंसर है भैया बहुल कार्यपालिका का उदाहरण इसमें आएगा। सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर जो होने वाला है, ध्यान रखिए, सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर रहेगा बी। यहाँ पे आएगा भैया स्विस फेडरल काउंसिल, ध्यान रखिए स्विस संघीय परिषद आंसर रहेगा सत्रहवें क्वेश्चन का। बहुल कार्यपालिका का उदाहरण कौन सा है? स्विस फेडरल काउंसिल, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कार्यपालिका का कार्य नहीं है? निम्न में से कौन सा कार्यपालिका का कार्य नहीं है? चार कार्य यहाँ पे दिए हुए हैं, कौन सा कार्यपालिका का कार्य नहीं है? तो आंसर आएगा यहाँ पर पॉलिटिकल सोशलाइजेशन एंड एजुकेशन, ध्यान रखें राजनीतिक समाजीकरण शिक्षण यह कार्यपालिका के अंडर नहीं आता, ध्यान रखें। बाकी चीजों में कार्यपालिका इन्वॉल्व होती है। आंसर आएगा ए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एकल कार्यपालिका का प्रमुख गुण है? यहाँ पे उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर देखने को मिलेगा डी, ध्यान रखें एक रूपता एंड स्थिरता बिल्कुल ये भी देखने को मिलता है, प्रशासन में दृढ़ता भी देखने को मिलती है, शीघ्रता में निर्णय लेने की क्षमता या कार्यपालिका की ताकत है, ध्यान रखें। तो डी आंसर आएगा उपयुक्त सभी। एक केस है भैया यहाँ पर ध्यान रखें, बीसवां क्वेश्चन है, मार्बरी बनाम मेडिसन मामला है, किस चीज के लिए, किस जो निर्णय है उसके लिए प्रसिद्ध है, ध्यान रखें। तो यहाँ पर बीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा भैया, ध्यान रखें न्यायिक पुनरावलोकन के लिए। ये क्वेश्चन मैंने करवाया भी था, मैंने बोला भी था कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है और बिल्कुल आपके पेपर में भी पूछा गया, देख लीजिए, ध्यान रखें। न्यायिक पुनरावलोकन के लिए बीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा सी, ध्यान रखें जुडिशियल रिव्यू। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, निम्न में से कौन सा न्यायपालिका की स्वतंत्रता के लिए आवश्यक है? इक्कीसवां क्वेश्चन है, ध्यान रखें, इसका आंसर आएगा भैया न्यायाधीशों का निश्चित कार्यकाल। न्यायपालिका की स्वतंत्रता आप चाहते हैं तो न्यायाधीशों का निश्चित कार्यकाल होना जरूरी है, ध्यान रखें। इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा बी, यहाँ पे गलत टिक कर रखा है इसने, ए है ना, ये ध्यान रखें आंसर है बी। भारत में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्त आयु क्या है? आपको सबको पता ही है, ध्यान रखें पैंसठ वर्ष होने वाली है। बाईसवें का आंसर है सी। द पॉलिटिकल सिस्टम नामक पुस्तक का लेखक कौन है? ध्यान रखें। तेईसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा भैया डी, डेविड ईस्टन, ध्यान रखें। निम्नांकित में से किसने राजनीतिक व्यवस्था संरचनात्मक कार्यात्मक मॉडल का प्रतिपादन किया? ध्यान रखें। तो यहाँ पे चौबीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा ए, आमंड व पावेल, ध्यान रखें आमंड व पावेल आंसर आएगा, ध्यान रखें। निम्न में से कौन सा विचारक निवेश विश्लेषण से संबंधित है? यहाँ पे ध्यान रखें इनपुट आउटपुट एनालिसिस किससे संबंधित है? पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा सी, ध्यान रखें डेविड ईस्टन। पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर है सी, डेविड ईस्टन, ध्यान रखें।
बात करते हैं आधुनिकीकरण का अर्थ क्या है। आधुनिकीकरण को हम किस तरीके से समझते हैं, मॉडर्नाइजेशन, ध्यान रखें। तो 26वें क्वेश्चन का आंसर होने वाला है ए, विचारों और मूल्यों में परिवर्तन, बिल्कुल सही है, ध्यान रखें। 27वें क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा राजनीतिक आधुनिकीकरण का लक्ष्य, लक्षण है, ध्यान रखें। तो यहाँ पे बुद्धिगत संगत सत्ता ध्यान रखें, विभिन्नीकृत राजनीतिक संरचनाएं, राजनीतिक सहभागिता, सभी अपना अपना प्रयास करते हैं। यहाँ पे तीनों सही है, ध्यान रखें, इसलिए आंसर आएगा उपयुक्त सभी। 27वें क्वेश्चन का आंसर है डी। एक क्वेश्चन 28वां क्वेश्चन, यहाँ पे काफी लोगों ने गलती कर दी होगी, मुझे ऐसा लगता है। यहाँ पे पूछा है भैया एडवर्ड सिल्स के अनुसार राजनीतिक आधुनिकीकरण के मॉडल कितने हैं, ध्यान रखें। यहाँ पे पूछा है किसके अनुसार, एडवर्ड सिल्स के अनुसार। देखो इसके अनुसार 6 मॉडल हैं, आंसर आएगा डी, 28वें क्वेश्चन में डी आंसर आएगा। लेकिन मान्य कितने हुए थे, 5, तो काफी लोगों ने 5 टिक कर दिया होगा, ध्यान रखिए वो गलत है। एडवर्ड सिल्स के अनुसार राजनीतिक आधुनिकीकरण, आधुनिकीकरण के मॉडल हैं जो 6 होने वाले हैं, ध्यान रखें। इनके अनुसार पूछा है तो इनके अनुसार ही आंसर देंगे, ध्यान रखें। 5 नहीं आएगा, 6 आएगा, ध्यान रखें। और 6 कौन से ऑप्शन में, डी ऑप्शन में, ध्यान रखें। अगली बात करते हैं, निम्नांकित में से कौन सा विचारक राजनीतिक पतन की अवधारणा से संबंधित है। राजनीतिक पतन यह वर्ड जो है ध्यान रखें किसकी अवधारणा है, ध्यान रखें कौन से विचारक की अवधारणा है, तो ध्यान रखें 29वें नंबर पे क्वेश्चन है, उसका आंसर है सी हंटिंगटन, ध्यान रखें हंटिंगटन इसका आंसर है, ध्यान रखें। और अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सी पुस्तक लूशियन पाई के द्वारा लिखी गई है, ध्यान रखें लूशियन पाई के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है, आंसर आएगा 30वें क्वेश्चन का A, aspects of political development, ध्यान रखें aspects of political development Lucian Pye के द्वारा लिखी गई है, ये ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है, आमंड व पावेल के अनुसार निम्न में से कौन सी राजनीतिक संस्कृति की विशेषता है। 31वें क्वेश्चन का आंसर है डी, ध्यान रखें जितनी भी अनुक्रियाएं हैं ये सारी इसमें देखने को मिलती हैं, ध्यान रखें आंसर आएगा डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन से राजनीतिक संस्कृति का निर्माणात्मक तत्व नहीं है, ध्यान रखें। तो भौगोलिक स्थिति 32वें क्वेश्चन का आंसर है डी, ध्यान रखें। ज्योग्राफिकल सिचुएशन इसका आंसर होने वाला है, जो कि इसके अंतर राजनीतिक संस्कृति में भौगोलिक स्थिति को शामिल नहीं किया, ध्यान रखें। फिर से बात करते हैं, बुक को लेकर ही क्वेश्चन है, a vindication of the rights of women, ध्यान रखिए a vindication of the rights of women नामक पुस्तक की लेखिका कौन है। तो आंसर यहाँ पे देखो 33वें क्वेश्चन में आंसर आएगा सी, मैरी वोल्स्टनक्राफ्ट, ध्यान रखिए आंसर है सी मैरी वोस्टल, वोल्स्टनक्राफ्ट, ध्यान रखिए आंसर रहेगा, इसके लेखक हैं जो। निम्नांकित में से कौन सा नारीवाद की मुख्य धारा में सम्मिलित नहीं है, ध्यान रखें। 34वें क्वेश्चन का आंसर रहेगा बी, राजनीतिक नारीवाद, ध्यान रखिए नारीवाद की मुख्य धारा में सम्मिलित नहीं है। देखो अत्यधिक क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्या नहीं है इसलिए पूछा गया कि आपको कंसेप्ट याद होना चाहिए, तुक्के नहीं मार पाएंगे भैया इसमें, ये गलती यहाँ पे आप लोगों ने कर दी होगी। क्वेश्चन समझना चाहिए था, लास्ट में पूछा नहीं है नहीं है नहीं है, ऐसे क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा विचारक उत्तरवादी नहीं है, उदारवादी नहीं है, ध्यान रखें। पैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा ए, कार्ल मार्क्स, ध्यान रखें, उदारवादी नहीं है, ध्यान रखें, आंसर आएगा ए। छत्तीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ध्यान रखें, निम्न में से कौन सी विचारधारा लिबरलिज्म से संबंधित है, ध्यान रखें, लिबरलिज्म से संबंधित कौन सी विचारधारा है भैया? तो यहाँ पर छत्तीसवें क्वेश्चन का आंसर देखने को मिलेगा बी, यहाँ पे पूंजीवाद, ध्यान रखें, ठीक है, आंसर आएगा बी। अगला क्वेश्चन है, उदारवाद के संबंध में कौन सा कथन सही है, ध्यान रखें। सैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा या लोकतंत्र है और व्यक्तिवाद का मिश्रण है, ध्यान रखें, लोकतंत्र है और व्यक्तिवाद का मिश्रण है, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन आएगा, निम्नांकित में से कौन सा विचारक सकारात्मक उदारवाद से संबंधित है? निम्नांकित में से कौन सा विचारक सकारात्मक उदारवाद से संबंधित है? अड़तीसवां क्वेश्चन था, ध्यान रखें, और अड़तीसवें क्वेश्चन का आंसर है डी, होब हाउस, ध्यान रखें। ये कार्ल मार्क्स इसने टिक कर रखा है वो गलत है, यहाँ पे होब हाउस आंसर है। अगला सवाल है भैया, निम्नांकित में से कौन सा वैज्ञानिक समाजवाद का जनक, वैज्ञानिक समाजवाद का जनक किसे कहा जाता है? मार्क्स को कहा जाता है, बिल्कुल सी आंसर सही है, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है, मार्क्सवाद का अंतिम लक्ष्य क्या है? चालीसवें क्वेश्चन का आंसर होने वाला है सी, उदारवादी लोकतंत्र की स्थापना मार्क्सवाद का अंतिम लक्ष्य है, ध्यान रखें। यह है चालीसवें क्वेश्चन का। बात करते हैं इकतालीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नांकित में से किस विचारक से कार्ल मार्क्स ने द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की अवधारणा ग्रहण की, ध्यान रखें। इकतालीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा डी, हीगल आएगा आंसर, ध्यान रखें। प्लेटो गलत टिक कर रखा है इसने, यहाँ पे आंसर आएगा डी, हीगल आंसर आएगा, ध्यान रखें हीगल। अगला सवाल है भैया, कार्ल मार्क्स के अनुसार निम्नांकित में से कौन सा किसी वस्तु की कीमत निर्धारित करता है? बयालीस क्वेश्चन का आंसर है श्रम, ध्यान रखें, लेबर, ध्यान रखें, यहाँ पर आंसर आएगा लेबर, ध्यान रखें, ठीक है। किस वस्तु की कीमत क्या निर्धारित करता है कार्ल मार्क्स के अनुसार, तो उसका श्रम निर्धारित करता है, ध्यान रखें। यहाँ पे आंसर आएगा बयालीसवें में बी आंसर, ध्यान रखें। अब सवाल है भैया अगला एक और, निम्नांकित में से कौन सा विचारक अराजकतावाद से संबंधित नहीं है? तैंतालीसवें क्वेश्चन में आंसर आएगा सी, हीगल, ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा विचारधारा राज्य की प्रबल विरोधी है? ध्यान रखें, चौवालीसवां क्वेश्चन इसने गलत कर रखा है, ध्यान रखें। यहाँ पर आंसर आएगा बी, अराजकतावाद, ध्यान रखें। विचारधारा राज्य की प्रबल विरोधी है, अराजकतावाद देखने को मिलेगा यहाँ पर आंसर। एक और फिर से कहा गया यहाँ पे बात है अगले क्वेश्चन की, संपत्ति चोरी है, प्रॉपर्टी इज थेफ्ट, किसने कहा भैया? यह किसने कहा? पैंतालीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा प्रूडो, ध्यान रखिए, प्रूडो ने कहा था, आंसर आएगा डी, ध्यान रखिए। पैंतालीस क्वेश्चन तो ये हो गए, ध्यान रखिए। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन थे जिसके मतलब कि यहाँ पे रिपीट मैंने अलग से किए हैं, फिर मैंने किसी दूसरे स्टूडेंट से अगले पांच क्वेश्चन लिए थे उसी सीरीज से, ध्यान रखें। तो अब ध्यान रखें, यहाँ पे चलते हैं, मैं कुछ क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन और ऐड कर देता हूँ इसमें। Who wrote the book, ध्यान रखें क्वेश्चन है यहाँ पर, आप जो सी सीरीज थी ध्यान रखें उसमें यह क्वेश्चन था छियालीसवें नंबर पर। लेकिन बी की बात करते हैं, बी सीरीज वालों के सेट जो बी रहा उसके यहाँ पे छियासठवें नंबर पे क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा सा आगे पीछे उसका प्रिंट सही नहीं था, इस वजह से मुझे क्वेश्चन इस तरीके से समझाना पड़ रहा है, ध्यान रखें। तो अब क्वेश्चन है छियासठवें नंबर पे, ध्यान रखें। अगला question, who wrote the book the conquest of bread, ध्यान रखें द कॉन्क्वेट ऑफ ब्रेड नामक पुस्तक किसने लिखी, इसका आंसर क्या आएगा? तो इसका आंसर होने वाला है, ध्यान रखें, इसका आंसर है भैया पीटर क्रोप्टिकन, ध्यान रखें पीटर क्रोप्टिपिकन, ध्यान रखें क्रोपेटकन, ध्यान रखें क्रोपोटकिन, ध्यान रखें, इसका आंसर होने वाला है ए आएगा आंसर दिखे। अगला सवाल है भैया, राज्य का आधार इच्छा है शक्ति नहीं, यह कथन किसका है? राज्य का आधार इच्छा है शक्ति नहीं, यह कथन किसका है? अगला क्वेश्चन है सड़सठवें क्वेश्चन का आंसर होने वाला है सी, ध्यान रखें टी एच ग्रीन, ध्यान रखें टी एच ग्रीन इसका आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन फिर से चलते हैं, राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतार है, ध्यान रखें किसने कहा? राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतार है, यह किसने कहा था? अड़सठवें क्वेश्चन का आंसर होने वाला है डी, ध्यान रखिए हीगल ने कहा था भैया, हीगल आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन फिर से चलते हैं यहाँ पर, which of the following is not the principle of idealism, ध्यान रखिए आदर्शवाद का सिद्धांत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? यहाँ पे चार ऑप्शन है, राज्य साधन है साधन नहीं, राज्य एक अनैतिक संस्था है, ध्यान रखिए एक ऑप्शन दिया है राज्य समाज से पृथक नहीं, एक कहा है राज्य अनिवार्य है। तो उनहत्तरवां क्वेश्चन का ध्यान रखिए आंसर आएगा, ध्यान रखिए बी, राज्य एक अनैतिक संस्था है, यह आदर्शवाद का सिद्धांत नहीं है, ध्यान रखिए यहाँ पे गलत दिया है, ध्यान रखिए इसमें से। सत्तरवें क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा विचार, निम्नलिखित में से कौन सा विचारवाद प्रतिवाद एवं संवाद की अवधारणा से संबंधित है? यहाँ पर आंसर है इसका ध्यान रखिए ए हीगल आंसर आएगा। तो इस तरीके से 50 क्वेश्चन मैंने सोल्व करवा दिया। इसका दूसरा जो पार्ट होने वाला है जिसमें अगले 50 क्वेश्चन जो पेपर में आए उसका सुबह वीडियो देखने को मिल जाएगा कंप्लीट डिटेल्स के साथ में। तो कंप्लीट डिटेल्स आपको समझा दिए हैं भैया, ध्यान रखें, एक बार चेक कर लेंगे। और मैं सुबह जो प्रिंट आएगा वो अच्छा रहेगा, ध्यान रखें। आगामी पेज का यहाँ पे कुछ पेज है, जितना समय था नहीं इसलिए सभी को सोल्व भी नहीं कर पाया। जुड़े रहेंगे चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाले समय में जो भी पेपर होंगे उनके बारे में भी हम बात करेंगे। Thank you.